दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज हम आपके सामने उपस्थित हैं UP DELED जो आपकी ऑनलाइन एडमिशन प्रक्रिया चल रही थी उसी के परिप्रेक्ष्य में हम आपके सामने उपस्थित हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपके सामने सुबह हमारा लेक्चर गया हुआ था, आपके डीएलएड सिलेबस का, मैथमेटिक्स का सिलेबस हमने आपके सामने प्रोवाइड किया था। मैं अब ये नहीं चाहता हूं कि मैं पर डे डीएलएड करूं आपके सामने। मैं चाह रहा हूं कि आपका जब 11 अक्टूबर से आपका सेमेस्टर चालू होगा, 11 तारीख से जब आपका सेमेस्टर चालू हो तो उसके संदर्भ में मैं आपको पर डे ऐसा मैटर दूंगा कि आपको पढ़कर मजा आएगा, ठीक ना। यह आपके विशेष मांग पर यह वीडियो हमें मजबूरन बनाना पड़ रहा है और आज नहीं तो आपके सामने यूपी टेट लेवल का नंबर सिस्टम का मैथ आपके सामने जाने वाला था, लेकिन अब आज अगर यह वीडियो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है कि आज आपका नंबर सिस्टम का वीडियो नहीं जाएगा, ठीक ना। लेकिन कल सुबह आपके सामने किसी और सब्जेक्ट का जो है सिलेबस जाएगा, उसके तत्पश्चात शाम के वक्त आपके यूपी टेट लेवल का नंबर सिस्टम या तो एलसीएम और एचसीएफ का कोई पार्ट आपके सामने जाएगा, ठीक ना। रही बात आपके सामने लिखा है कि आप लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर आप जो है डीएलएड एडमिशन प्रक्रिया जो चल रही है उसके संदर्भ में थोड़ा सा आप बात करें, तो चलिए देखिए आपके सामने लिखा है आज तक की अपडेट डीएलएड प्रक्रिया पर क्या चल रही है। अभी तक आपको लेकर ये कंफ्यूजन बना हुआ है कि डायरेक्ट एडमिशन प्रक्रिया सबसे पहला मुद्दा आपका ये है, दूसरा मुद्दा आपका है स्कॉलरशिप, और तीसरा क्या है सेकेंड राउंड की काउंसलिंग, और चौथा क्या है क्या डाइट की खाली सीटों पर डायरेक्ट प्रवेश होता है। यही सब आपका कंफ्यूजन था, तो उसी के संदर्भ में चलिए हम आपसे बात करते हैं। देखिए यहाँ लिखा हुआ है डायरेक्ट एडमिशन। डायरेक्ट एडमिशन प्रक्रिया पर आज हमसे आप लगातार कमेंट कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा डायरेक्ट एडमिशन प्रक्रिया आपकी चल रही है, ठीक ना। मेरा कहने का मतलब यह है कि आप अपने जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं डायरेक्ट एडमिशन के थ्रू, आप उस कॉलेज के सम जो है उसके कांटेक्ट में बने रहिए। अगर वो जैसी प्रक्रिया होगी वो बताएंगे। हालांकि यह सुनने में आ रहा है कि किसी किसी कॉलेज वाले वो एडमिशन कर रहे हैं, ठीक ना। अगर वो एडमिशन कर रहे हैं तो भाई उन्हें कॉन्फिडेंस होगा कि आगे ऑनलाइन प्रक्रिया आपकी बढ़ेगी, ठीक ना। अगर वो आपसे जो है एडमिशन प्रक्रिया वहाँ से करते हैं तो आप जाहिर सी बात है कि आप उनसे एडमिशन करवा लीजिए, कोई दिक्कत आपको नहीं है, ठीक ना। बहुत से आ, हमने भी पता किया अपने जो हमारे नज़दीकी कॉलेज में हैं वहाँ हमने पता किया तो वो लोग कह रहे हैं कि डायरेक्ट एडमिशन प्रक्रिया चल रही है, आप अगर करवाना चाहते हैं तो करवा लीजिए, यहाँ पे कोई दिक्कत आपको नहीं है, बेधड़क आप करवाइएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। दूसरा क्या है, देखिए, सेकेंड राउंड की काउंसलिंग, आप काउंसलिंग के बारे में हमसे पूछ रहे थे। भैया देखिए, काउंसलिंग के बारे में थोड़ा सा आपसे मैं बताना चाहूँगा। जैसे काउंसलिंग का मुद्दा होता है आपका एडमिशन, जब काउंसलिंग होगी तो आपका एडमिशन होगा। अगर आपका एडमिशन सेकंड राउंड का चल रहा है, मीन सेकंड फेज का आपका एडमिशन चल रहा है, अगर कॉलेज वाले आपसे एडमिशन ले रहे हैं, ठीक ना, तो उस संदर्भ में आप एडमिशन ले लीजिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको काउंसलिंग की वेट करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक ना। हाँ, अगर ये एडमिशन नहीं करते तो आप काउंसलिंग का इंतज़ार करते तब तो ठीक था, लेकिन अगर ये एडमिशन ले रहे हैं तो उसके संदर्भ में आप एडमिशन ले लीजिए, आपको तनिक भी दिक्कत नहीं है, ठीक ना। सेकेंड राउंड की काउंसलिंग का आप वेट मत करिएगा। रही बात, आप ये कह रहे थे कि जैसे आ, बिना काउंसलिंग के अगर हम ले लेते हैं एडमिशन, तो भैया अगर बिना काउंसलिंग के आप एडमिशन लेते हैं तो वो भी आपका जायज़ है, आप डायरेक्ट एडमिशन के थ्रू में आएंगे, ठीक ना, आपको कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए मैं आपसे स्पष्ट तौर पर बताना चाहूँगा, जो मेरे भाई जो है काउंसलिंग का वेट कर रहे हैं, अगर उनके नज़दीकी में कोई कॉलेज मिलता है जहाँ मतलब जहाँ से आप करना चाहते हैं, नज़दीकी का तात्पर्य हमारा यही है कि अगर आपके इर्द गिर्द कहीं कॉलेज नज़र आता है जहाँ से आप करना चाहते हैं, तो आप बेझिझक जाइए और उनसे बात कीजिए कि सर मुझे एडमिशन करवाना है, आप वहां से एडमिशन ले सकते हैं, तनिक भी आपको समस्या नहीं होगी, ठीक ना। और आप पूछ रहे थे कि डायरेक्ट एडमिशन लेने पर स्कॉलरशिप वाली बात, तो हालांकि स्कॉलरशिप पर मैं आपसे बात कर रहा हूं अभी, लेकिन एक चीज़ आप जानिएगा कि डायरेक्ट एडमिशन लेने पर आपकी स्कॉलरशिप बिल्कुल आएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, समस्या उनके लिए होगी, जैसे आप डायरेक्ट एडमिशन ले लेते हैं, अगर होता है कि जैसे विदाउट रजिस्ट्रेशन वाले कहीं किसी तरह से ले लेते हैं एडमिशन, तो उनके लिए समस्या होती है। अगर एक प्रकार से देखा जाए तो समस्या सबके पास है, ठीक ना, किसी की आ जाती है, किसी की नहीं आ जाती आती है। यह कहना बहुत मुश्किल है कि सबकी आएगी ही, ठीक ना। आप ऐसा मत कहिएगा कि सर आपने कहा था कि मेरी स्कॉलरशिप आएगी बट मेरी स्कॉलरशिप नहीं आई, ठीक ना। आप ये मत कहिएगा, मैं यह सत्यता के साथ आपसे साबित नहीं कर सकता हूं कि आपकी स्कॉलरशिप आएगी ही, ठीक ना। तीसरा क्या है, देखिए ये चौथे पर हम बात करते हैं, अभी इस पे हम आपसे थोड़ा सा बात करते हैं। देखिए अगला क्या है, क्या डाइट की खाली सीटों पर डायरेक्ट एडमिशन होता है? देखिए आपका सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि क्या डाइट की खाली सीटों पर डायरेक्ट एडमिशन होता है। देखिए अगर मैं बताना चाहूँ आपसे, डाइट की जो खाली सीटें हैं वहाँ अभी भी डाइट की कुछ सीटें बची हुई हैं, ठीक ना। डाइट की सीटें बची हुई हैं और प्राइवेट के सीटों तो सीटें तो बहुत सारी बची हुई हैं। तो डाइट की सीटों पर डायरेक्ट एडमिशन आपका बिल्कुल होता है, इसमें आपको चिंता करने की बात नहीं है। हाँ, लेकिन विडंबना ये होती है कि आपको पता नहीं चलता है कि सीटें कहाँ खाली हैं। अगर आप जहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं, ज़बरदस्ती तो कर नहीं पाएंगे कि नहीं आप हमारा एडमिशन लीजिए, ठीक ना। आप जहां लेना चाहते हैं एडमिशन को, आप उनके संपर्क में जाइएगा, उस कॉलेज में जाइएगा और उनसे आप बात कीजिएगा, शालीनता से पेश आइएगा कि सर मुझे आपके यहाँ एडमिशन करवाना है, क्या मेरा एडमिशन हो जाएगा। देखिए और भी समस्या आपके सामने है। कुछ लोग कह रहे थे कि मेरी मेरिट 190 है, एक सौ अट्ठानवे है, तो क्या मेरा डायट में एडमिशन हो जाएगा? तो भैया मैं स्पष्ट तौर पर आपसे कहना चाहूँगा कि आपका एडमिशन डायट में नहीं होगा, चाहे आप डायरेक्ट जाते हैं counselling के माध्यम से तो नहीं होगा। अगर आप डायरेक्ट भी कोशिश करते हैं तो आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक ना। ये इसलिए नहीं होगा, जैसे ये तो नहीं है कि आप अगर डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट में चाहे जैसे एडमिशन ले लीजिए। अरे आप डायरेक्ट भी एडमिशन जब लेंगे तो वहाँ भी मेरिट की बाउंडेशन होगी, मेरिट आपकी देखी जाएगी कि आपकी मेरिट कितनी है। अगर आप डायट के मेरिट के लायक नहीं रहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक ना। लेकिन आप जानिएगा कि अगर आपकी मेरिट उस डायट के योग्य है, आप डायट के एलिजिबल हैं एडमिशन के, तो आपका एडमिशन 100% हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। वहाँ कोई दिक्कत नहीं है, आपका एडमिशन सत्यता से हो जाएगा। और लास्ट में मैं आपसे बात करना चाहूँगा, आपके सामने लिखा है स्कॉलरशिप। सबसे बड़ा मुद्दा आपका ये है स्कॉलरशिप का। देखिए स्कॉलरशिप का मुद्दा ऐसा है कि अगर जिनका एडमिशन हो गया है, ठीक ना, जिनका एडमिशन हो गया है उनसे मैं कहना चाहूँगा कि आप स्कॉलरशिप का फॉर्म तत्काल आप भर दीजिए, ठीक ना। स्कॉलरशिप का फॉर्म आप तत्काल भर दीजिए। स्कॉलरशिप के फॉर्म भरने में आपको कहीं भी दिक्कत नहीं हो सकती है, जैसे आपको उसमें कुछ करना नहीं होगा। उस करने स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने से मतलब ये है कि आप साइबर कैफ के पास जाएंगे और उनसे बताएंगे कि भैया मेरा DELED का फॉर्म भरना है स्कॉलरशिप का, वो आपकी सारी प्रक्रिया को बताएंगे। और सबसे बड़ी जब बात ये होती है कि स्कॉलरशिप के फॉर्म में सबसे अहम भूमिका निभाने वाला जो होगा आपका, आपकी बार आधार कार्ड होगा। और मान लीजिए आय जात निवास वो तो होता ही होता है, लेकिन जो है आपके आधार कार्ड से कहने का मतलब हमारा ये है कि पिछले बार भी यही समस्या आई थी, आपकी बार तो मान लीजिए है ही। देखिए अगर आपने एडमिशन DELED में करवाया है, आपका आधार कार्ड है, अगर आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से लिंक नहीं है तो आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म सबमिट नहीं होगा। कहने के तात्पर्य ये है कि अगर आप अपने आधार कार्ड को अभी भी मोबाइल से लिंक नहीं करवाए हैं तो आप जाइए और अपने आधार कार्ड को मोबाइल से लिंक करवाइए। होता क्या है कि जब आपका मान लीजिए जब फॉर्म तो आपका फिल हो जाएगा, लेकिन भैया जब आप फाइनल सबमिट के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपके जो मोबाइल नंबर से आधार कार्ड लिंक है, आधार कार्ड जो आपका होता है जिस मोबाइल नंबर से लिंक रहता है उस पर आपका ओटीपी एक जाएगा, ठीक ना। जब तक उस ओटीपी को आप वहाँ फिल नहीं करते हैं फॉर्म में, तब तक आपका फॉर्म जो है सबमिट नहीं होगा, ठीक ना। और अगर आपने ऐसा नहीं किया है, आपका लिंक नहीं है, तो भैया आप तत्काल करवा लीजिए, नहीं तो आप स्कॉलरशिप से वंचित रह जाएंगे, ठीक ना। यह काम आप तत्काल करवा लीजिएगा। रही बात स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप वाली, जैसे स्कॉलरशिप तो सबकी आती है, लेकिन फिर भी यह कहना मेरे लिए मुश्किल है कि आपकी आएगी ही आएगी। कभी-कभी होता है कि कहीं से गड़बड़ हो जाती है, कहीं से कुछ हो जाता है तो नहीं आती है, ठीक ना। अगर आप स्कॉलरशिप के भरोसे पढ़ रहे हैं तो भैया इतना ज़्यादा आप भरोसा मत करिएगा कि स्कॉलरशिप मेरी आएगी ही। जैसे आप ये मेरे अभी मैं कह दूं आपसे कि नहीं आपकी स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट आएगी और पता लगा नहीं आएगी तो आप कहेंगे सर आपने कहा था कि मेरी स्कॉलरशिप नहीं आई, ठीक ना। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अगर आप स्कॉलरशिप के भरोसे हैं तो उसका भरोसा आप मत कीजिएगा, आप अपने सेल्फ डिपेंड रहिएगा। जो भी होगा जैसा भी होगा, आ जाती है तब तो सबसे बेटर है, और अगर नहीं आती है तब क्या करेंगे, ठीक ना। और आपको कहीं कंफ्यूजन है इसमें, जैसे मैंने अभी आपको बताया, अगर आपको कहीं कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करिएगा। कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं आपके कमेंट का रिप्लाई नेक्स्ट अपने आने वाले अगले वीडियो में दूं। भैया लास्ट में मैं जाते जाते आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि देखिए आपका जो क्लास है मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया है, ठीक ना। सिलेबस आपका आपके सामने प्रोवाइड किया जा रहा है, उस सिलेबस के प्रोवाइड होने के जस्ट बाद आपकी क्लासें अनवरत चलेंगी विदाउट किसी रुकावट के। और मैं इसीलिए आपसे कहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से फ़ायदा यह होगा कि मैं जब भी अपने वीडियो को आपके सामने शेयर करूंगा तो मेरी वीडियो आपके सामने सबसे पहले पहुंचेगी और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। और जैसे अगर आप अभी तक सिलेबस नहीं देखे हैं तो आप चले जाइए प्लेलिस्ट में और प्लेलिस्ट आप ओपन करिए, सारी जो है जितने भी हमने अभी दो तीन जो है सब्जेक्ट के सिलेबस आपके सामने प्रोवाइड किया हूं, आप वहां से देख भी सकते हैं। और कल से मेरी कोशिश यही है कि एक, एक टाइम में सुबह के टाइम या तो आपका DELED का मैटर जाएगा, वो मैं निर्धारित करूंगा, आपको सूचित भी करूंगा। एक टाइम आपका DELED का मैटर जाएगा और दूसरे टाइम आपका जो है यूपी टेट का मैटर जाएगा। होता क्या है कि जैसे अगर अभी आप जो है अपने प्रशिक्षण के दौरान अगर आप अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो आपको कहीं भी तकलीफ नहीं होगी, कहीं भी आप चाहे आप टेट देंगे, सी टेट, सुपर टेट कुछ भी देते चले जाएंगे, आपको कहीं भी समस्या नहीं होगी। अगर आप इसी दो साल के दौरान आप मौज मस्ती में बिता देते हैं तो जाहिर सी बात है आपका आने वाला जो भविष्य होगा वह आपके लिए दुखमय होगा। क्यों? क्योंकि आप जाएंगे कहीं तैयारी करेंगे, पैसा देंगे वहाँ, और अगर भैया इसी समय आप मेहनत से पढ़ लेते हैं तो आपका आने वाला वक्त, आने वाला कल आपके लिए सुखमय होगा। और इसी वाणी के साथ मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। वीडियो अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आपको कहीं तकलीफ दिक्कत है तो आप कमेंट भी करना ना भूलें, ठीक ना। थैंक्स, धन्यवाद।